Hello students, today we will do 11th class 1st chapter from Horneville book The Portrait of a Lady written by Khushwan Singh. एचेप्टर सानु एक friendship अते relation बारे जाज़दा है जो राइटर ते उस दी ग्रेंड मदर विर्सी. किमें हो friendship developed होई and how gradually that friendship came to an end, किमें हो friendship होडी होडी खत्म होई. एच सब को जानन लिए अपां लेसन पढ़ देयां. Let's start. My grandmother like everybody's grandmother, मेरी दादी मां जिमें की हर एक दी दादी मां होंदी है, was an old woman, एक बुड़ी ओड़ सी. She had been old and wrinkled for the twenty years that I had known her. ओहो इसे तरही बुड़ी अते चुरडियां वारी चल रही सी पिछले वी सालां तों, जातों मैं उनानूं जान दा सी. People said that she had once been young and pretty. लोग केंदे सन के ओवी एक बार जवान अते सुंदर होया कर दी सी and had even had a husband अते उसदा भी एक पती सी. But that was hard to believe पर एक अल यकीन करने थोड़ी मुश्किल लग दी सी. My grandfather's portrait hung above the mantelpiece in the drawing room. मेरे दादाजी दा portrait, दादाजी दी तस्वीर. Mantelpiece उपर टंगी होई सी ड्राइंग रूम दे वेच. Mantelpiece की होंदा अंगीठी. अंगीठी दे उपर टंगी होई सी ड्राइंग रूम दे. He wore a big turban and loose fitting clothes. उना ने एक वडी टर्बन, एक वडी पाग, अते loose fitting वाले कपड़े पहने होई सा. His long white beard covered the best part of his chest. उना दी जो लम्मी दाड़ी सी, उसने किया उना दी शाती दा बहता हिसा कवर किता होया सी. And he looked at least a hundred years old. He did not look the sort of person who would have a wife or children. He looked as if he could only have lots and lots of grandchildren. उना दी बहुत सारे पोते-पोतियां ही होँगे. As for my grandmother being young and pretty, जथों तक मेरी grandmother दे जवान दे सुन्दर हों दा स्वाल सी, the thought was almost revolting. एहे विचार लगपग नाम अनल योग जा लगदा सी, revolting हों दा हार्ट तो बलीब. एसे गल उते यकीन जा करना थोड़ा मुश्कडी लगदा सी. She often told us of the games she used to play as a child. ओ अक्सर सानों उना गेम्ज पर दस दी सी, जो हो बच्पन वेच खेड़्या कर दी सी, that seemed quite absurd and undignified on her part. एहे गल बहुत ही बेतों का जेही absurd लगदी सी and undignified, अते उना दी शान दे थोड़ी खिलाफ जेही लगदी सी. And we treated it like the fables. अते असे इनना गल्दानों fables दे तौरत ही लेंदे सान, fables उन्दा मनकर्त कहानिया. सानु एंज लगदा सी की दादी माही मनकर्त कहानिया ही बनारे सन of the prophets, fables of the prophets. जिमें कोई सादो संता दिया, अफ़तारां दिया कहानिया हों दिया ना, सानु ए गल्ला सारिया एस तरह ही लगदिया सी. She used to tell us, जो हो सानु अक्सर सुनाया करती सी. She had always been short and fat and slightly bent. ओगी है हमेशा एक छोटे जेक अदवाली, मोटी जेही याते थोडी जेही चोक्के चलन वाली लगदी सी. Her face was a criss-cross of wrinkles, running from everywhere to everywhere. उना दा चेरा की हो जासी, criss-cross, जेस्तरा एक जाल जहां हों दे ना, जेस्तरा उना दा चेरा सी, criss-cross सी, उना दे चेरे दे रिंकल सान, चुर्डियां सान, जो कि उना दे चेरे उत्ते हर दिशा वरल चाल दियां हों यां, देस रहियां सान. No, we were certain she had always been as we had known her. ओहो कि हमेशा ही अस्तरा दी लग दे सी, जेस्तरा दी असी उसनों जान दे सान. We are old, so terribly old that she could not have grown older. ऐनी बुटी के जेस्तों जादा बुटी ओहों लग ही नहीं साल दी सी, and had stayed at the same age for 20 years. आते उसे उमर उत्ते ही, ऐनी बुटी उमर उत्ते ही पिछले 20 साल दों रुकी होई सी. She could never have been pretty. ओह कदे भी सुन्दर नहीं दे सकदी सी, but she was always beautiful. पार हो हमेशा ही सुन्दर सी. जेस्तरा ये हों देना कि अपनी दादी मा सारे नों सुन्दरी लग दी है, ते लेखक नों भी अपनी दादी मा फिर भी बहुत सुन्दर लग दी सी. She hoved about the house in spotless white. Hoved की हों दे कों दे रहें दे सान? ओधे दादी जी सान जो लेखक दे दादी जी सान ओ की अकार वेच्च कों दे रहें दे सान? In spotless white, बहुती सफेद कप्डे पहने हुए हुंदे सान ओना दे, with one hand resting on her waist, एक हाँ थोना अपने लग पर रख्या हुंदा सी, to balance her stoop, अपने कोब नों थोड़ा जा बैलेंस दें देले, and the other telling the beads of her ross दे, अथे दोसा हाथ माला दे मन के फेरदा रहेंदा सी, her silver lords were scattered untiddly over her pale pocket face, उनना दियां जो silver lords सान, वाला नों केंदे हैं, लटा नों केंदे हैं, वाला दियांनों लोड्स, उननना दियां silver lords, सफेद रंग दियां, चांदी रंगियां, जो वालसान नों दे वर scattered वो खिरषे हुनदे सान, untiddly over her pale pocket face, उनना दे पीले, adde सुंग्डे जहे चेरे दे उपर, and her lips constantly moved in in audible prayer, adde उननना दे जो बुल सान, लगातार constantly हुनदे, लगातार move हुनदे रहें दे सान, इनादिबल प्रेयर की है जो प्रेयर सुंदी नहीं हुंदी सी पर उना दे बोल देखे जा सकते सान के हमेशा ही ओह प्रेयर कर दे रहें दे सान येस शी वाज ब्यूटिफुल हाँ ओह सुंदर सी शी वाज लाइक दा विंटर लैंड्सकेप इन दा माउंटेंज ओह पहाणा दे बेचे जिमें एक सर्दियां दी लैंड्सकेप हुंदी है एस तरह देख दी सी एड एक्सपेंस और वाइट से रैंटी एक ब्रीधिंग पी सांट तरीके नार साल है दी हुई शांती याय कि पीस हेंड चोंटेंटमेंट एक शांती ही आथे सबर मूर्थन हो लाग दी शी फीजिकली हूँ सुंदर नहीं शी पर श्पिरचली हो कि याव बहुत सुंदर सी क्योंकि हो बहुत ही तार्मिक ओर्थ सी है मैघ ग्रैंड्म मैंनो मेरी दादी माँ को शाड़ गए सान, जाद हो शैर चले गए सान, and we work constantly together, अते असी लगातार इकठे रह रह सान, she used to wake me up in the morning, and get me ready for school, ओ अक्सर मैंनो सुवेरे उठाँ दी, अते स्कूल दे लई त्यार कर दी, she said her morning prayer in a monotonous sing song, ओ हो अपनी सुवेर दी प्राथना कर दी, monotonous sing song की हुंदा है, लगातार कुछ ना कुछ बोल दे रहना, जिमें, एकको सुर दे विच, एकको ताल दे विच की है, लगातार बोल दे रहना, ऐस तरह हो अपनी morning prayer कर दी रहना, while she bath and dress me, in the hope that I would listen and get to know it by heart, दादी मानुए आसुदी सी, के मैं ओ प्रेयर सुनांगा, अते इसनू दिलों सिखलांगा, I listened, मैं सुनदा, because I loved her voice, क्योंकि मैंनु उना दी, अवाज चंगी लग दी सी, but never bothered to learn it, पर कदे भी एहे कोई चंता नहीं करदा सी, के मैं इसनू सिख्खा, then she would fetch my wooden slate, फेर हो मेरी जो wooden slate होंदी सी, ओ लेया होंदी, which she had already washed, जेरी की उसने पहला ही वाश किती होंदी सी, and plastered with yellow chalk, अते जिसनू की आय, पीले रंग दी मिटी दे नाल, पीले रंग दे चॉप नाल, उसनू plastered कीता होंदा सी, उते एक लेव लगाया होंदा सी, and tiny earthen ink pot, अते शोटी जही, ink pot भी लेया होंदी, and a red pen, अते एक red pen, tie them all in a bundle, and hand it to me, इनना सारे नू हो एक bundle वेच बन दी, अते मैंनू फड़ा देंदी, after breakfast of a thick stale chapati, एक breakfast का रंतो बाद, एक मोटी बेही chapati दा, with a little butter and sugar spread on it, जिस दे उपर थोड़ा जहां butter, अते sugar spread कीता होंदा सी, we went to school, फेर सी school जान्दे, she carried several stale chapati with her, for the village dogs, ओह बहुत सार गा, stale chapati भी अपने ना लेलेंदी, village dog दे लाई, my grandmother always went to school with me, मेरी grandmother हमें इशा मेरे नाल स्कूल जान्दी, because the school was attached to the temple, क्योंकि school की यह temple दे नाल attached सी, बिल्कुल कठे संदू, the priest taught us the alphabet and the morning prayer, जो पुजारी सी उस अनू की सिखाँ दे, the alphabet and the morning prayer, alphabet सेख़दे यह सी, अते morning prayer सेख़दे, while the children sat in rows, on either side of the veranda, जदकी जो बच्चे हुंदे सी फिर के में बैठ दे, rows दे विच बैठ दे, लाइना दे विच बैठ दे, इदर साइड, दोने साइड ना दे उत्ते वरा अंडे दे विच्च, जान्दे अते ता आर्मिक ग्रांथ पढ़ दे रहन्दे, दे फालओ दे विच्च बैठ दे विच्च बैठ दे, इना दे प्रेंचिप, एही एक टर्निग कोईट सी, मोड लिया देवला समाशी साइड़ी, फ्रेंचिप विच्च, आलदो ही शेर दा सेंब रूम, आमे असी एको रूम ही शेर कीता, मैं ग्रांड मदर नो लॉंगर दे विच्च बैठ मेठ दे, मेरी दादी मा हुन मेरे नाल गोर स्कूल नहीं जानती सी I used to go to an English school in a motor bus मैं अक्सर एक English school दे वेच मोटर बस वेच जाया करदा सी There were no dogs in the streets गलियां वेच उथे कोई कुत्ते नहीं सान and she took to feeding sparrows in the courtyard of our city house अते उन्हा ने sparrows नो feeding देनी शुरू कर देती स्पेरोज नो पोजन देना शुरू कर देता इन दा courtyard of our city house साथे शेहर वाले कर दे वेड़े दे मेच As the years rolled by जिमे जिमे साल बीते we saw less of each other असी एक दू जनो बहुत कटी मिल दे For some time she continued to wake me up कुछ समय दे लईता हो लगातार मैनो उठाउं दी रही and get me ready for school अते मैनो स्कूल दे लिए तियार कर दी रही When I came back she would ask me जन मैं वापस हो दा अते हो मैनो पुछ दे What the teacher had taught me Teacher ने मैनो की प्राया सी I would tell her English words मैं उननो की दस्दा English words and little things of western science and learning अते कुछ के गल्ला western science दिया अते learning दिया उननों मैं दस्दा the law of gravity gravity दा जो law of sun उपना हो दे ओ दस्दा Archimedes प्रिंसिप लेस जो Archimedes की सी एक ग्रीक मैथे मैटिशियन सन और ना दस्दा आतबारे ए दस्दा मैं the word being round etc के ए तर्थी गोल है एह हो जिया गल्ला मैं दादी मानों दस्दा जो सानु स्कूल वेच्च सिखाईया जातिया जिस मेड हर अन्हापी ए गल्ल की है दादी मानों अन्हापी कर दिंदी शी कुट नौट वेच्च कोई साथा नहीं कर सकदे सन शी दिद नौट बलीव इन दादी मानों वेच्च भी विशवाच नहीं कर दे सन जो सानु इंग्ली स्कूल वेच्च सिखाईया है जान दे सन और वेच्च भी दादी मानों वेच्च भी नहीं कर दे सकदे सन वेच्च भी नहीं सकाया जान दे सन वन दे आइणाउंस दादी मानों बहुत जादे डिस्टर्ब होगे टू हर म्यूजिक है लिवड अस्सेशन उनना दे लई म्यूजिक की एक गंदे लोग का नार्सबंद रखन वाली चीज़ सी इट वाज दा मॉनुपलाई ओफ हारलोट्स और बैगर्स एह की एक संपत्ती सी हारलोट्स दी वेशवामा दी बैड विमन दी एंड बैगर्स अते पिखारियां दी अते जो पदरपर्श होंदेयां चंगे लोग आम लोग होंदेयां उनना दा है इत म्यूजिक दे नाल कोई सबंद नहीं एस तरह दी ग्रैंड मदर दी सोल सी शी सेट नथिं बट अर साइलेंस मीड दिसप्रोब हो वो कुछ भी ना बोले पर उनना दा मतलब की से उनना दी साइलेंस दा ना मंजूरी के उनना नो है मंजूर नहीं सी के मैं इस तरह म्यूजिक वगेरा सिखांग शी रियरली टॉक मी टॉक टू मी आफ्ट दै वो इस तो बाग मेरे नाल बहुत कट ही बोल दे वन आई वेंट अप टू युनिवर्स्टी जद मैं युनिवर्स्टी गया आई वस गिवन रूम आफ मैं आपना रूम दे रता गया दादी मा आते मेरे बेचे जो एक फ्रेंड्शिप दा कॉमल लिंक सी ओ की है टुट गया सी माई ग्रेंड मदर असेप्ट हर सेकलूशन विद रेजिगनेशन मेरी दादी मा ने अपना जो एकांच सी ओ बड़ी शांती दे नाल रेजिगनेशन दे नाल बड़ी शांती नाल सविकार कर लिया सी शी रेरली लेफ्ट हर स्पिनिंग वील वो बहुत काट ही शाड़ दी अपना स्पिनिंग वील की हंदा चर्खा तू टू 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 एनिवन किसे दे नाल भी गल करन दे लिया अपना चर्खा हो बहुत काट ही शाड़ दी हंदी सी वो हर वक्त की चर्खा ही कर दी रहेंदी From sunrise to sunset She sat by her wheel Spinning and reciting prayer सूरज निकल दो लएके सूरज शिपन तक वो हो की अपने चर्खेत ही बैठी रहेंदी अधी prayer recite कर दी रहेंदी Only in the afternoon She relaxed for a while to feed the sparrow केवल बाद पर वो कुछ समय दे ली relax कर दी जाद हो sparrows नूँ चिडिया नूँ पोजन के ला रहे हुंदी While she sat in the veranda Breaking the bread into little bits जाद हो वेरांडे वेच बैठी हुंदी Bread दियां, roti दियां, छोटे-छोटे टुकड़ा नूँ तोड़ दी हुई Hundreds of little birds collected around her कई सो पंची, छोटे-छोटे पंची उस दे द्वाला ये कठे हो जादे Creating a veritable bed lamb of chirping Bed lamb की हुंदा एक पागल खाना जाद क्रेट कर दे हुए क्योंकि बहुत सारे पंची कठे हो जादे उन्हाद ये वाजनाल इस तरह हो जादा जिस तरह कोई पागल कर नहीं होगे Some came and pursed on her legs कोज पंची आउंदे याँ लगता होते ही बैठ जादे Purse की हिंदा बैठ जादे, sad Others on her shoulders कोज उन्हादे मुड़ें होते भी बैठ जादे Some even sat on her head कोज ताँ उन्हादे सेरुपर भी बैठ जादे She smiled but never shoot them away वो मुस्क्राओं दी पर उन्हादे भी पासे ना उड़ाओं दी जाँ पासे ना उड़ाओं दी It used to be the happiest half half an hour of the day for her एहे दादी माँ दे ली अक्सर की है सब तो खुशी वाला अद्दा कांटा हमदा सी जादो हो पंचिया नो पोज निकला रही हैं दी When I decided to go abroad जादो मैं ए फैसला कीता वदेश जान दा फैसला कीता for further study अगली पड़ाई दे ली I was sure my grandmother would be upset मैंनो पका ही सी के मेरी grandmother upset हो जावेगी I would be away for five years मैं पांच साल दे ले कर तो पासे रहना सी and at her age one could never tell अते जस्तना दी मेरी दादी मादी उमर सी कुछ भी नहीं किया जा सकदा सी But my grandmother could पर मेरी grandmother नो शायद पता सी She was not even sentimental ओता इथों तक के पाहुक भी ना हुई She came to leave me at the railway station ओ मैंनो railway station दे शड़नाई but did not talk or show any emotion पर उना ने कोई भी अस्तरा दी गल ना कीती अते अपने कोई emotion भी शो ना कीती Her lips moved in prayer उना दे बोल सान जो प्राधना दे विच मूव कर रह सान Her mind was lost in prayer ओना दा mind we prayer दे विच lost सी Her fingers were busy telling the beards of her rosary ओना दिया उंगलां माला दे मन के फेरं दे विच busy सन silently she kissed my forehead बड़ी ही शान्ती दे नाल ओना ने मेरे मत्यनों चुम्या And when I left I cherished the moist imprint as perhaps the last sign of physical contact between us I cherished it, मैं याद रख्या उस गिल्ले imprint नूँ उस गिल्ले एक सपर्श नूँ एक निशान नूँ As perhaps शायद हो साठे विच्च दादी मां आते मेरे मेरे विच्च हो एक last physical contact सी But that was not so पर इस तरह ना होया After five years I came back home and was met by her at the station 5 साल ना बाद जाद मैं वापस आया ताह अपनी दादी मानू मैं स्टेशन उत्ते मिल्या She did not lock a day order ओ एक दन भी बुड़ी नहीं लग दी सी जेस तरह राइटर ने उन्हों शड्या सी ना पांस साल पहला ओ हाले भी उसे तना ही लग रही सी ते एक दिन भी बुड़ी नहीं लग रही सी She still had no time for words दादी मां कोल आज भी जादा words नहीं सान बोलन देली कोई जादा शाब्द नहीं सान टाइम नहीं सी उन्हों पुड़े जादा गल्ला करन दा And while she clapped me in her arms अते जदों उन्हों ने मैंनू अपनियां बहां वेच कुट्या I could hear her reciting her prayers अते मैं सुन सक्दा सी उन्हों के हो अपनी prayer recite का रहे सान Even on the first day of my arrival एथों तक के मेरे आउन दे पहले दन Her happiest moments were with her sparrows उन्हों दे खुशी वाले पलकेड़ी सान ओ अपनियां sparrows दे नाल ही सान Whom she fed longer and with a fabulous rebuke जिन्हों कि या जादे लम्मा समा जिन्हों उन्हों ने खवाया अते एक fabulous rebuke दे नाल हासे आसे मेच कि आउन्हों चिड़कवी रहे सान In the evening a change came over her शामनों की है एक बतलाव उन्हों दे वेच आ गया She did not pray उन्हों ने कोई भी प्राथ्या नहीं कीती सी आज She collected the women of the neighborhood उन्हों ने गवाण दिया और तानों कठे कीता Got an old drum एक पुराना ड्रम लिया And started to sing गवना शुरू कर देता For several hours she thumped कई खांट आता की है उन्हों ने उस ड्रम नों वजाया The sagging Sagging होंदा है Weak Skills of the Delight Pater Drum एक जो ड्यमेजड ड्रम सी उसनों कई खांट आता कुछ दी स्केन नों ड्यमेजड स्केन सी जो उसनों वजाया And sang of the homecoming of various अते योध्यां देख का रावन देखी तो उन्हों ने गई We had to pursue her to stop to avoid overstaining That was the first time since I had known her that she did not pray इह पहली बार सी शायद के मैं नों देख्या सी के आजुना ने प्रेर नहीं कीती सी The next morning she was taken in अगली सुबा हो बिमार होगे It was a mild fever इह एक हलका जया fever सी And the doctor told us that it would go अधे doctor ने सानु दस्या के है चला जावेगा But my grandmother thought differently पर मेरी दादी मा थोड़ा जा अलाग ही सोच दी सी She told us that her end was near उना ने सानु दस्या दादी मा ने दस्या के उना ना आंत नेडे सी She said that since only a few hours before the close of the last chapter of her life She had omitted to pray She said that since only a few hours before उना ने सानु दस्या के केवल कोज क कांटे पहला The close of the last chapter of her life उना दी जीवन दा जो लास्ट चैप्टर सी उखातम होन तो कोज क कांटे पहला She had omitted to pray उना ने skip कर देती सी अपनी प्राथना She was not going to waste any more time talking to us होन हो होर जादे समा व्यर्थ नहीं के वोना चाओंदे सी साथे नाड़ करना करके We protested असी यसे करना दा विरोध भी कीता But she ignored our protesters पर उना ने किया साथे Protesters नूँ ignore कर दता She lay peacefully in bed praying and telling her beards ओ बड़ी शांती नाल बैट उपर लेट गए अते प्राथना करने शुरू कर देती अते अपने माला दे मन के फेरने शुरू कर देती Even before we could suspect इत्तों तक के इस्तों पहला की असी को जी शक कर दे Her lips stopped moving उना दे बुलाने की या move करना stop कर देता And the rosary fell from her lifeless fingers अते जो माला सी उना दे या lifeless fingers दे विच्चों हेट अडिक पे A peaceful parlor spread on her face एक शांती जे वाली पीलक होना दे चेरे उपर शा गई And we knew that she was dead अते असी जान गई सी के उना दी मौथ हो गई सी We lifted her off the bed And as is customary असी उना नू बैट दे उपर चक्या अते जिमेंक एक रिवाज सी Laid her on the ground And covered her with the red shroud उना नू ग्राउंड उपर लिटाया अते एक लाल कफन दे नाल उना नू टक देता After a few hours of morning कुछ के समा रोनतों तो बाद We left her alone असी उना नू इकले शाट देता To make arrangements for the funeral उना दे अंतम ससकार दे अरेंजमेंट करन दे ले असी उना नू कुछ समा दे ले अकले शाट देता In the evening we went to her room शाम नू असी उना दे कमरे वेच गई With the crude structure Crude की हम दे जो एक केरफुली ना आतियार किता गया हुए ऐस तरह दे टांचा एक crude structure दे आल गई To take her to be cremated उना दा दासन्सकार करन दे ले उना नू ले जान दे ले असी एक crude structure लेके गई The sun was setting and had lit her room जो सूरी सी हो शेपरहा सी अते सूरी दी लालीने की का दता सी उना दे कमरे नू पूरी तरह रुशना दता सी And वरांडा with the blaze of golden light Golden light दे नाल उना दा कमरा अते जो वरांडा सी पूरी तरह चंक उठा सी We stopped halfway in the courtyard असी अद्धे रस्ते उत्ते ही रोपगे वरांडे वालनू All over the veranda and in her room सारे वरांडे दे वेच अते उना दे कमरे दे वेच Right up to where she बिलकुल उत्वों तक जिते Where she lay dead जिते हो मृतिक पाईसी And stiff अते रैब्ड इन दा red surround मृतिक पाईसी अते बिलकुल stiff आकडी हुई Wrapped लिप्टी हुई in the red surround लाड कफन दे वेच लिप्टी हुई Thousands of sparrows sat scattered on the floor हजारा ही चडियां खिलरीयां हुई यां बैठियां सान फर शुक्पन There was no chirping पर कोई भी चैच हाट नहीं सिर्थे We felt sorry for the birds असी थोड़ा जा उदासी मैसूस कीती दुख मैसूस कीता हुणा पांचियां दे ले And my mother fast some bread for them अते मेरी मदर सी जो उना दे ले चिडियां दे ले कुछ ब्रेट ले आई कुछ रोटी दे टुखड़े ले आई She broke it into little crumbs उना ने इना टुखड़े नू छोटे छोटे टुखड़े दे लेच्चे तोड़े The way my grandmother used to उसे तांगराल जिमें मेरी Grandmother अक्सर करया कर दे सन And threw it to them अते हे टुखड़े उना चिडियां नू सोट दिते The sparrows took no notice of the bread पर उना चिडियां ने रूटी दे वल बिलकुल वित्यां ना देता When we carried my grandmother corpse जदो असी अपनी grandmother दे corpse नू आफ जनी की dead body नू लाए गए They flew away quietly ओ शांती दे नाल उड़ गई है Next morning the sweeper swept the bread crumbs into the dust wing अगली सुबा sweeper ने वो जो रूटी दे टुखड़े सान उना नो एक पासे करके की कर देता स्वेप्ट करके dust bean वेचे सोट दिता इस तरह ए चैप्टर इस खत्म होंदा है इस चैप्टर वेच राइटर दी ते grandmother दी friendship बारे दस्या गया है कि में ओ friendship अगे वधी थे कि में टूट गई इस लेशन वेच ग्रेंड मदर दा जो चैप्टर का चैप्टर इस लेशन वेच ग्रेंड मदर दा जो चैप्टर का चैप्टर हो बहुत ही इंपॉर्त है Okay, I hope you have understood this chapter If you liked it, don't forget to subscribe this channel and press the bell icon to get new notification Thanks